कॉमेडियन कपिल शर्मा इंदनों काफी चर्चा में है उनके और सुनील ग्रोवर के बीच हुई लडाई ने अलगी मोड ले लिया है वहीं एक न्यूसपेपर ने दावा किया है कि कपिल ने नशे की हालत में सुनील पर जूता फैंका था मौके पर मौझूद एक पैसेंजर से पता चला है कि कपिल और उनकी टीम आस्ट्रेलिया से वापिस आ रहे थे क्रियू ने सभी पैसेंजर को फूट सर्व किया कपिल शराब पी रहे थे और उनकी टीम ने खाना शुरू कर दिया कपिल इस बात पर भड़क गए कि टीम ने उनके बिना ही खाना शुरू कर दिया है वो उची आवास में बोलने लगे और टीम को गालियां देने लगे पैसेंजर ने बताया कि कपिल पूरी टीम पर भड़क गए और कहने लगे कि मैंने तुमें बनाया है और तुम मेरे बिना जीरो हो जब सुनील ने कपिल को शांत करने की कोशिश की तो कपिल सुनील पर ही भड़क गए और बोलने लगे कि तू भी तो गया था शो छोड़कर पर आना पढ़ाना मेरे पास ही चश्मदीद का कहना है कि कपिल ने अपना जूता निकाल कर सुनील को मारा और कॉलर से भी पकड़ा और थपड़ मारने लगे पर इस दोरान सुनील शांत रहे जब से ये खबर आई है कि कपिल ने सुनील को जूता मारा तब से सुनील के फैंस कपिल पर भड़क गए है और कपिल के बारे में सोशल मीडिया पर बुरा भला भी बोल रहे है For more Bollywood and Pollywood updates, subscribe our channel Savera StarTalks